दिल्दार नगर फाना अंतर्गत परशों रात में एक जगड़ा हो गया था और मामूली से जगड़ा था दुकान से आलू को आलू लेने के लिए करके था तो इसमें बिवाद हुआ पहले महिलाएं की लड़ाई हुई और फिर उसमें पूरिश भी उतर आये और इमें लाठी डंड़ा चला तो उसमें एक राजनाथ हैं जिनकी पचास से ज्यादा उम्र है उनको चोट लग गई थी उनको ले आये थे हां हास्पिटल में जहां फिर उनकी टेथ हो गई थी लाज के दौरान इसमें जो विपक्ष पार्टी है उसमें पांस लों का नाम जट किया था कि सभी लोग शामिल से जगड़े में और पांस वार्टी दफ्तार हो गए हैं इनकी जफ्तार कर से जेल बेजा जा रहा है प्रतम दस्तिया किस तरह का मामला है यह कोई इनकी रंजिस नहीं थी और आपस परिवार हैं दोनों हर्जन है चाचा भतीजे भी रिष्टे में लगते हैं तो कोई ऐसा नहीं था कि कोई पुस्तैनी दुश्मनी थी या किसी बात को ले करके सिर्फ आलू खरीद्दे को ले करके हो गया है तो कोई बात को दो से कनई चे टॉो बात को तो को ऋ। यहाझा को जुश्मनी थी और, चांश्यल थी नहीं तो